क्रिष्टों जन्म भूमी विवाद ना केसों नू विवरन नहीं मडवा पर सुप्रीम कोट नाराश थै सुप्रीम कोटे से क्रिष्टों जन्म भूमी विवाद मामला मा अलाबाद हाई कोट ना रजिस्टानी रजुथावानू आदेशाप्यु छे अलाबाद हाई कोटे आनिस साथे जोडायला तमाम केस पोतानी पासे ट्रांसफर करया छे मथुरामा स्त्रिक कुरुषण जन्म भुमी विवाद मामला साथे जोडायला केसोनु विवरन हजु सुधी नही मणवा पार सुप्रिम कोटे आकुर वलन अखत्यार करियू छे सुप्रिम कोट ना बे जजोनी खंड पीठे मामलो अलहाबाद हाई कोट ना चीफ जश्टिस ना ध्यानमा लावा नो आदे सापियो तेनी साथे जगंड पीठे हाई कोट ना रजिश्टरार ने पन आगामी सुनावनी माव्यक्ति गतरीते रजू थवा माटे कहिऊ छे अमामला मा आगामी सुनावनी 13 मी ओक्टोबर थशे है उस सारी दुनिया के सामने जल्द से जल्द आए सुप्रिंग कोट ने 21 जुलाई 2023 को आदेश पारिफ किया कि ऐसे कितने मामले हैं जो इलाबाद हाई कोट ने अपने पास ट्रांसफर किया उसकी लिस्ट रिजिस्टरार इलाबाद हाई कोट सौपे और तीन हफ़ते का समय दिया थे रिजिस्टरार इलाबाद हाई कोट को अपनी लिस्ट सम्मिट करने के लिए रिजिस्टरार इलाबाद हाई कोट समय तरह तीन हफ़ते के अंदर अपनी लिस्ट सम्मिट करने के लिए और इसलिए सुप्रिम कोर्ट ने सेकेंड रिमाइंडर इशू किया और 30 अक्टूबर डेट लगाई है जब रेजिस्टार इलाबाध हाई कोर्ट को अपनी एक रिपोर्ट सम्मिट करनी है कि श्री क्रेशन जन्म भूमी से पर्टेनिंग कितने ऐसे मामले हैं जो समिट ट्रा अलहबाध हाई कोर्ट इसरी क्रुषन जन्म भूमी विवाद साथे जोड़ायला तमाम केस पोतानी पासे ट्रांसपर करे लिदा छे मतुरानी शाही इद्गा मस्जिद कमिटी ये आनो विरोत करे हो छे अने सुप्रिम कोर्ट नो दर्वाजों खखडावे हो छे त्यानू सिंगल डोकुमेंट वो कोर्ट में दाखिल नहीं कर पाएं कोई उनके पास ना रहवनी को रकॉर्ड है ना हिस्टी की कोई भुग दाखिल कर पाएं वो जानते हैं कि धाई एकर जमीन है तेरे पूंट 37 एकर में से उन्होंने कबजा किया हुआ है वो जानते इस बात को और वो किस हेंड से आएं क्या कहें कोट में आ करके तो उनकी एक रणनीती रही है शरू से के इस मामले को लंबा की चाजा जाज तर लंबा की सकते हैं अ संतुष्ट जुआ मर्या हता Bureau Report GSTV